नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि orcerin gm tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, orcerin gm tablet को कैसे लेना चाहिए और orcerin gm tablet की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि orcerin gm tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। orcerin gm tablet का उपयोग शरीर के जोड़ों के दर्द के इलाज में किया जाता है, जैसे घुटनों में दर्द होने पर या शरीर के किसी अन्य जोड़ों में दर्द होने पर orcerin gm tablet का उपयोग किया जाता है। orcerin gm tablet शरीर के जोड़ों की चिकनाहट को बनाए रखने में मदद करती है और शरीर के जोड़ों की सूजन, जोड़ों की अकड़न व जोड़ों के दर्द को कम करने में मदद करती है। इसके अलावा ऑस्टियोआर्थराइटिस होने पर भी orcerin gm tablet का उपयोग किया जाता है। ऑस्टियोआर्थराइटिस होने पर शरीर के जोड़ धीरे-धीरे डैमेज होने लग जाते हैं, जिसकी वजह से शरीर के जोड़ों में दर्द व सूजन रहने की समस्या हो जाती है। उम्र बढ़ने के साथ ऑस्टियोआर्थराइटिस होने का जोखिम अधिक होता है। ज्यादा उम्र के व्यक्तियों में ऑस्टियोआर्थराइटिस होना एक सामान्य बात है। ऑस्टियोआर्थराइटिस शरीर के किसी भी जोड़ को प्रभावित कर सकता है, जैसे घुटनों को, हाथों के जोड़ों को, गर्दन, कमर और हिप के जोड़ों आदि जोड़ों को ऑस्टियोआर्थराइटिस प्रभावित कर सकता है। Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में orcerin gm tablet की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में orcerin gm tablet की वजह से कुछ Side Effects हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी होना, सीने में जलन होना, पेशाब के रंग में बदलाव होना, दस्त होना और कब्ज होना आदि side effects orcerin gm tablet की वजह से हो सकते हैं। कुछ व्यक्तियों में orcerin gm tablet की वजह से नींद अधिक आने की समस्या भी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि orcerin gm tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। orcerin gm tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर orcerin gm tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि orcerin gm tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर orcerin gm tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। orcerin gm tablet के साथ पैरासिटामोल टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, क्योंकि orcerin gm tablet के साथ पैरासिटामोल टैबलेट को लेने से orcerin gm tablet की प्रभावशीलता कम हो सकती है। orcerin gm tablet दर्द कम करने की दवा नहीं है, इसलिए शरीर के जोड़ों में तेज दर्द होने पर डॉक्टर orcerin gm tablet के साथ दर्द की दवा को अलग से दे सकता है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए orcerin gm tablet का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को orcerin gm tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका orcerin gm tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।